नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़चक्र, मैं Abhisar Sharma. क्या भारत सिर्फ नाममात्र लोकतंत्र रह गया है? वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। न्यूज़चक्र, खबर की गहराइयों को टटोलता। बीबीसी Gujarat दंगों पर एक डॉक्यूमेंट्री लेकर आती है, बीजेपी सरकार उसका विरोध करती है, वो एक अलग बात है, मगर उसके बाद उसने जो हरकत की वो वाकई शर्मनाक थी। जिन लोगों ने Twitter पर या सोशल मीडिया पर उस डॉक्यूमेंट्री के बारे में ट्वीट किया या जानकारी दी, आप जानते हैं बीजेपी सरकार ने क्या किया? बीजेपी सरकार ने उनके ट्वीट्स को ब्लॉक करवाने की कोशिश की Twitter के जरिए। बात यहां नहीं रुक रही है दोस्तों, एक दूसरा घटनाक्रम हो रहा है जो भारतीय लोकतंत्र पर सवाल खड़े कर रहा है। आपके स्क्रीन पर यह है देश के कानून मंत्री किरेन रिजिजू। किरेन रिजिजू ने देश के जो जजों के खिलाफ मानो मोर्चा खोल दिया है। वो ये तक कह रहे हैं कि ये जो जज हैं इनका चुनाव नहीं होता, एक बार ये लोग पद पर बैठ जाते हैं, इनकी कोई जवाबदेही नहीं होती है, इससे लोकतंत्र कमजोर हो रहा है। यानी कि देश के कानून मंत्री ही देश के जजों को बरगला रहे हैं, अप्रत्यक्ष तौर पर धमका रहे हैं। इंडिया, ये क्या हो रहा है लोकतंत्र के नाम पर? आज इन दोनों मुद्दों पर दोस्तों मैं भारतीय जनता पार्टी सरकार का पर्दाफाश करने वाला हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के बारे में। दोस्तों, बीबीसी Gujarat दंगों पर एक डॉक्यूमेंट्री लेकर आता है। उस डॉक्यूमेंट्री में कई बातें हैं, मसलन उनके जो पूर्व विदेश मंत्री थे जैक स्ट्रॉ, उन्होंने Gujarat दंगों के बारे में क्या कहा उसके बारे में तफसील से है। मैं उस पर नहीं जाना चाहता, मैं बात करना चाहता हूं भारत सरकार की प्रतिक्रिया। सबसे पहली बात, मुझे भी यह बात समझ नहीं आ रही है कि अब जाकर Gujarat दंगों की बात बीबीसी क्यों कर रहा है। मगर जैसे कि मैंने बताया, बीबीसी एक जिम्मेदार समाचार संस्था है, एक समाचार एजेंसी है जिसे मैंने भी पांच साल दिए हैं, इसलिए वो क्यों कर रहे हैं उस पर मैं सवाल नहीं उठाना चाहूंगा। मैं सवाल उठाना चाहूंगा भारत सरकार के रवैये को लेकर। भारत सरकार ने बीबीसी के खिलाफ एक पूरा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि जो बीबीसी है वो भारत विरोधी है। उन्होंने ये तक कहा कि बीबीसी में हिम्मत नहीं है अपनी सरकार या अपने देश के बारे में कुछ कहने की। आपके स्क्रीन्स पर ये हैं Shekhar Kapur. कौन Shekhar Kapur दोस्तों? Shekhar Kapur वही शख्स हैं जिन्होंने मासूम, मिस्टर इंडिया जैसी फिल्में बनाई। आजकल लंदन में रहते हैं और मोदी सरकार के परम चाटुकार हैं।
ये कह रहे हैं अपने ट्वीट में कि क्या बीबीसी में हिम्मत है विंस्टन चर्चिल, जो एक जमाने में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हुआ करते थे, उनकी नीतियों के बारे में, खासकर उनकी नीतियों से बंगाल में जिस तरह का सूखा पड़ा, जिसमें लाखों लोग मारे गए थे, उसके बारे में कुछ कहने को लेकर। दोस्तों, पाँच साल मैंने बीबीसी में काम किया है। मैं जानता हूँ कि बीबीसी अपनी ही सरकार पर सवाल उठाने से पीछे बिल्कुल भी नहीं हटती। और यही नहीं, बीबीसी अपनी सरकार की सेना पर भी सवाल उठाती है। एक ऐसे वक्त पर सवाल उठाती है दोस्तों, जब कुछ लोग उसे देशद्रोही बता देते। यानी कि बीबीसी ने जिस तरह से अपनी सरकार के ऊपर सवाल उठाए ना, अगर बीबीसी इस देश में होता और बीबीसी हमारी अपनी संस्था होती, यानी कि भारतीय मीडिया संस्थान होती, तो लोग उसे देशद्रोही बता देते। मैं आपको बतलाना चाहूँगा सबसे पहले दोस्तों कि बीबीसी ने अपनी ही सरकार पर किस तरह से सवाल उठाए, एक एक करके आपके स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों, Churchill's legacy still painful for Indians. BBC ने बाकायदा एक कार्यक्रम किया था कि विंस्टन चर्चिल, जो विश्व युद्ध द्वितीय के दौरान ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, उनकी विरासत अब भी भारतीयों के लिए बहुत दुखदाई है। और मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि उस वक्त विंस्टन चर्चिल की नीतियों से जिस तरह से बंगाल में सूखा आया था, तो बीबीसी ने बाकायदा उसके खिलाफ झंडा बुलंद किया था 40 के दशक में दोस्तों। उस वक्त ब्रिटेन का शासन था भारत पर, मगर बावजूद उसके बीबीसी ने उस वक्त अपनी सरकार पर सवाल उठाए थे। तो क्या इसका मतलब यह हुआ कि बीबीसी जो है वो देशद्रोही था? कायदे से अगर यही आजकल हो रहा होता तो बीबीसी पर देशद्रोह का मुकदमा जो है मोदी सरकार चला देती। मगर आपने देखा बीबीसी ने विंस्टन चर्चिल पर सवाल उठाया, बात वहाँ नहीं रुकती, और वो विंस्टन चर्चिल जो हमारे बीच जिंदा नहीं है। आगे देखिए, UK government and military accused of war crimes cover up. यहाँ पर तो बीबीसी अपनी सेना पर सवाल उठा रही है। बीबीसी ये कह रही है कि ब्रितानी सरकार और ब्रितानी सेना दोनों युद्ध अपराध कर रहे हैं और उसे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। आगे देखिए, the forgotten atrocities, Britain's history of abuse in Palestine. फलस्तीन के अंदर ब्रितानी सेना ने जो ज्यादतियाँ की, उस पर बीबीसी ने सवाल उठाए थे। आपके सामने है सबूत, हाथ कंगन को आरसी क्या। और पूरा बीजेपी जो है वो क्या प्रचार चला रहा है कि बीबीसी में हिम्मत नहीं है अपनी सरकार पर सवाल करने के लिए। अरे बीबीसी यहाँ अपनी सेना पर सवाल उठा रहा है। आगे देखिए साहब, how Britain's role in slavery and empire shaped modern America. इनका यह कहना है कि ब्रिटेन ने जो किरदार निभाया था स्लेवरी यानी कि लोगों में गुलामी बढ़ाने को लेकर, उसके चलते आधुनिक अमेरिका में किस तरह के परिवर्तन आए। अब तक जो भी मैंने आपके सामने मुद्दा रखा बीबीसी के बारे में, वो क्या बतला रहा है कि चाहे जो भी मुद्दा हो, बीबीसी ने अपनी सरकार पर सवाल उठाया। मगर यहाँ प्रोपेगेंडा क्या चलाया जा रहा है कि बीबीसी में हिम्मत नहीं है कि वो अपनी सरकार पर सवाल कर सके। और मैं अब आपको एक और बयान सुनाना चाहता हूँ दोस्तों। बयान हमारे प्रधानमंत्री का है 2014 से पहले। उस वक्त हमारे प्रधानमंत्री खुद बीबीसी के फैन हुआ करते थे। सुनिए, उन्होंने हमारे ही दूरदर्शन, हमारे ही आकाशवाणी की आलोचना करते हुए बीबीसी की तारीफ में किस तरह से पुल बांधे थे, सुनिए हमारे प्रधानमंत्री को।
यार ये तो मैंने बीबीसी पे सुना है, यानी उसे हमारे देश की आकाशवाणी कह रही है भरोसा नहीं, दूरदर्शन कह रहा है भरोसा नहीं, अखबार इतने खर्चा करके निकल रहा है भरोसा नहीं, वो कह रहा है नहीं यार मैंने बीबीसी पर सुना है। अब ये जो क्रेडिबिलिटी है, सरकार की व्यवस्थाओं पर से भरोसा उठ जाना, ये मैं समझता हूँ बहुत ही बड़ा खतरा है।
अब आप बताइए, अब क्या हो रहा है, अब प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं? अब आपने ऐसी हरकत की है जिसके जरिए हमें 1975 के आपातकाल की याद आ गई, जब उस वक्त की कांग्रेस सरकार ने देश पर आपातकाल ठोंक दिया था। अब आप उन लोगों के ट्वीट्स हटा रहे हैं जिन्होंने बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को साझा किया, चाहे वो अमेरिकी एक्टर जॉन क्यूजैक का ट्वीट हो, चाहे प्रशांत भूषण का ट्वीट हो, चाहे डेरेक ओब्रायन जो कि टीएमसी के नेता हों उनका ट्वीट हो। इस तरह से अंकुश डाला जा रहा है। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ही कहा था कि हमें आलोचना से नहीं डरना चाहिए। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ही कहा था कि आलोचना होनी चाहिए, इस सरकार की आलोचना होनी चाहिए। मगर मैं पलट के प्रधानमंत्री से पूछना चाहता हूँ, क्या हुआ आपका वादा? वो गाना भी है ना, क्या हुआ तेरा वादा, आपका वादा, क्या हुआ आपका वादा? आपने खुद ही तो कहा था कि मैं आलोचना झेलने को तैयार हूँ। कोई ऐसा तो नहीं है कि आपने देश की जनता को बताने के लिए यह तो कह दिया कि भैया आलोचना करो जितनी मर्जी करो मगर मेरी मत करो। <laughs> कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है?
वाकई शर्मनाक है दोस्तों, इस पूरे प्रकरण से भारत की नाक कटी है, मैं स्पष्ट करना चाहूँगा, क्योंकि मैंने प्रमाणित किया कि बीबीसी ने अपनी ही सरकार की भी आलोचना की थी। वो मुद्दा बहस का मुद्दा है कि अब जाकर गुजरात दंगों पर क्यों वो कार्यक्रम कर रहा है, वो एक अलग मुद्दा है। और मेरा यह भी मानना है कि जैसे जैसे ये बहस आगे बढ़ेगी इसका फायदा भी मोदी सरकार को होगा, बीजेपी सरकार को होगा, क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों, जैसी हिंदू मुस्लिम बहस होती है तो बीजेपी को फायदा होता है। तो अगर इस मुद्दे पर आगे बहस भी होती है इस डॉक्यूमेंट्री पर, तो इसका फायदा भी बीजेपी को होगा। यानी कि ये जो विवाद चल रहा है ना दोस्तों, उससे बीबीसी भी खुश है और बीजेपी भी खुश है। <laughs> बीबीसी बीजेपी, क्योंकि बीबीसी का नाम रोशन हो रहा है कि वाह उन्होंने क्या शानदार डॉक्यूमेंट्री बनाई, और दूसरी तरफ बीजेपी अपने कट्टर समर्थकों को कह रहा है कि देखो कैसे प्रधानमंत्री Narendra Modi को टारगेट किया जा रहा है, यानी कि इस तरह का खेल चल रहा है। इसलिए दोस्तों, इस कार्यक्रम में मैंने उस डॉक्यूमेंट्री के बारे में एक शब्द नहीं कहा, मगर उस डॉक्यूमेंट्री के बाद जो घटनाक्रम हो रहा है ना, वो चिंतित करने वाला है। वो भारत की साख पर सवाल है, वो भारत के लोकतंत्र पर सवाल है। और बात दोस्तों सिर्फ बीबीसी की इस डॉक्यूमेंट्री का नहीं है। जैसे कि मैंने आपको कार्यक्रम की शुरुआत में बताया, हमारे कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने मानो देश के जजेस के खिलाफ मुहिम छेड़ दी है। लगातार उन्हें टारगेट किया जा रहा है। वो ये तक कह रहे हैं कि इन जजों की कोई पारदर्शिता नहीं है। मैं आपको याद दिला दूं दोस्तों, आजाद भारत के इतिहास में पहली बार हुआ था जब चीफ जस्टिस Ranjan Gogoi ने जैसे ही सुप्रीम कोर्ट में उनका कार्यकाल खत्म हुआ, उन्हें वक्त नहीं लगा और वो भारतीय जनता पार्टी की मदद से राज्यसभा में घुस गए। क्या मोदी सरकार को ऐसे जजों की जरूरत है जो उनकी मदद से राज्यसभा में घुस जाते हैं? और इत्तेफाकन दोस्तों, मैंने ऐसे कई आर्टिकल्स देखे हैं जिसमें यह दावा किया गया था कि Ranjan Gogoi के कई फैसलों से मोदी सरकार को राजनीतिक मदद मिली, चाहे वो रफाल हो, चाहे वो राम मंदिर हो या कई अन्य मुद्दे। तो क्या किरेन रिजिजू को ऐसे जज चाहिए? क्या यही वजह है कि वो जो है जजों पर हमला बोल रहे हैं? मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों वो क्या-क्या बोल रहे हैं, आपके स्क्रीन्स पर एक-एक करके आ रहा है। आपके स्क्रीन्स पर केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने कॉलेजियम को लेकर हो रही बहस के बीच एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने सोमवार को एनडीटीवी से कहा कि जजों को एक बार जज बनने के बाद आम चुनाव का सामना नहीं करना पड़ता।
उनकी सार्वजनिक जांच भी नहीं होती। ऐसे में ये तो साफ है कि जजों को आम जनता नहीं चुनती और यही वजह है कि जनता आपको बदल भी नहीं सकती। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जनता आपको देख नहीं रही है। उन्होंने कहा कि आज सरकार और न्यायपालिका के बीच कोई समस्या नहीं है। किरेन रिजिजू ने ये बातें दिल्ली बार एसोसिएशन की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम में कही। मैं देश के कानून मंत्री से एक सवाल पूछना चाहता हूं जो बात लोकतंत्र की कर रहे हैं, पारदर्शिता की कर रहे हैं। संसद में याद है आपने किस तरह से कृषि कानून पास किए थे? कोई चर्चा हुई थी उस पर सार्थक? किस तरह से बुलडोज किया था आपने उस बिल को राज्यसभा में? और फिर उसी तरह से याद कीजिए आपने कैसे उसे वापस भी ले लिया था। क्या आप उसे लोकतंत्र कहते हैं? पिछले दो ढाई सालों से कई लोग भीमा कोरेगांव हिंसा के मामले में जेलों में बंद हैं। आप जानते हैं कि सुधा भारद्वाज रिहा हो चुकी हैं, आनंद तेलतुंबड़े रिलीज हो चुके हैं, स्टैन स्वामी की तो जेल में मौत हो गई। क्या आप उसे लोकतंत्र बताते हैं? पत्रकार सिद्दीक कप्पन को आपने आतंकवाद की धाराओं में जेल में बंद कर दिया था। जब उसमें उन्हें बेल मिली तो आपने मनी लॉन्ड्रिंग का एक केस जो है उन पर कर दिया था। अभी सिर्फ पैंतालीस हजार रुपए के मामले में ईडी जो है उन पर कार्रवाई कर रही है। क्या आप इसे लोकतंत्र कहते हैं? जब आप न्यूज़ क्लिक पर 114 घंटे की रेड मरवाते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि न्यूज़ क्लिक जो है वो देश के किसानों, अल्पसंख्यकों, दलितों, वंचितों की आवाज उठाता है, तो क्या आप उसे लोकतंत्र कहते हैं? जब आप मीडिया के जरिए पूरी तरह से पूरे डिस्कोर्स पर, पूरे संवाद पर काबू रखते हैं, जब आपके जो काबू में मीडिया होता है वो समाज के अंदर जहर फैलाता है, हिंदू मुस्लिम की नफरती डिबेट्स करता है, तो क्या आप उसे लोकतंत्र कहते हैं किरेन रिजिजू जी? दिक्कत यह है कि आप सब पर कंट्रोल करना चाहते हैं। आप न्यूज़ क्लिक पर भी कंट्रोल करना चाहते हैं, आप जजेस पर भी कंट्रोल करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि कोई भी चीज या कोई भी व्यक्ति आपकी आलोचना ना करें। आप गलत फहमी में हैं किरेन रिजिजू जी। बेशक लोकतंत्र के मायनों को आप ना समझें कानून मंत्री, मगर मेरे जैसे पत्रकार, न्यूज़ क्लिक जैसी संस्थाएं उसे समझती हैं। इसलिए मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि न्यूज़ क्लिक जैसी संस्थाएं आम जनता के मुद्दों को उठाती रहेगी। आप जो बात कह रहे हैं उसके पीछे की सियासत क्या है वो हम जनता तक पहुंचाते रहेंगे। यह हमारा दायित्व है, यह हमारा फर्ज है और हम उससे पीछे नहीं हटने वाले हैं किरेन रिजिजू जी।
बहरहाल ये दोनों घटनाएं वाकई शर्मनाक हैं। जिस तरह से देश के कानून मंत्री जो हैं वो जजेस पर के खिलाफ जिस तरह से उन्होंने मोर्चा खोल दिया है, जिस तरह से बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को लेकर विवाद हुआ है, मैं फिर दोहरा दूं, इस मंच पर बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के अंदर क्या था उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। मुझे प्रॉब्लम है सरकार के रवैये को लेकर। मैंने इसी कार्यक्रम में आपको याद दिलाया कि इसी बीबीसी के बारे में स्वयं प्रधानमंत्री Narendra Modi की क्या राय थी, जो अपने आप में इस पूरे मामले को आपके सामने रख देता है। दूध का दूध, पानी का पानी। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।